नमस्कार वन इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ अजय टीम इंडिया और इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टी 20 सिरीस का दूसरा मैच भारती टीम ने साथ विक्टों से अपने नाम किया टीम इंडिया की इस जीत के कई हीरो रहे उन में से एक थे शारदूल ठाकुर शारदूल ने अपने गेनबाजी से सभी को प्रभावित किया उन्होंने मैच में दो एहम विकेट चटकाए जिस वजह से इंग्लैंड की टीम बड़ा टोटल खडा करने से चूग गई इस मैच में शांदार गेनबाजी करने वाले शारदूल ठाकुर ने मैच के बाद खुलासा करते वे बताया कि आखिर वो कैसे इस मैच में शांदार गेनबाजी कर पाए शारदूल ठाकुर के मताबिक अनुभवी गेंदबाज भूवनेशर कुमार के मैदान में होने से गेंदबाजों को काफी फाइदा मिला उन्होंने कहा कि भूवी ने हमें पहले ही बता दिया था कि इस पेच पर स्लोवर गेंदे ज्यादा कारगर रहेंगी मैच के बाद अपनी शांदार गेंदबाजी के लिए भूवनेशर कुमार को क्रेडिट देते वे शारदूल ठाकुर ने कहा भूवनेशर कुमार ने पहले ओवर में गेंदबाजी की इसके बाद उन्होंने तुरंट सभी गेंद बाजो को बताया कि इस पिच पर धीमी गेंद ज्यादा कारगर साबित होंगी हमने तुरंट इसके बाद अपना प्लान चेंज किया और ज्यादा से ज्यादा स्लोर गेंदे डालने की कोशिश की यही वज़ा रही कि इंगलैंड के बल्ले बाजों को बड़े शॉर्ट्स खेलने में काफी ज्यादा दिक्कते आए इसके लावा हमें विकेट्स भी मिलते चले के आपको बताते चले टीम इंडिया के स्टार तेस गेंदबास भूवनेशर कुमार लंबे समय के बाद टीम में वापसी कर रहे हैं आईपिल 2020 के दौरान वो चोटिल हो गए थे जिसके बाद से ही वो टीम से लगातार बाहर थे इस साल टी-20 वर्ल्ड कप का आयोजन भारत में होना है ऐसे में भूवनेशर कुमार की एहमियत काफी ज्यादा बढ़ जाती है इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ क्लोजिंग तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया के साथ